जब नलकी बनाना शिखायेंगे दोस्तों ये छोरी चाकू कहते हैं इसके अच्छी तरह से धार लगवा लिजी और ये जो कम्पनी का रबर आता है ना इसको पूरा निकाल लिजे इससे क्या होगा आपके जो नलकी बनेगे ना बिल्कुल कम्पनी जैसे बनती ना जैसे नाय लिजे धालेंगे नहिए तो उससे क्या होगा ऐसा नलकी उपर आ जाती तो उसमें मज़ा नही आता है यानि सामने वाला नलकी देखके कुछ हो जायाना चाहिए कि या नल्की क्या बनाई है और मैं जो भी वीडियू डालता हूँ जो मेरे नए टायर वाले वो सीखने के लिए इसके लिए वीडिया जिसको अगर कामा आता है वो वीडिया ना देखे अपना टायम अपना वक्त मत बरबाद कीजी ठीक है और मैं दोस्तों से माफी चाहूँगा मैं वीडियो बहुत कम डाल रहा हूँ यह पूरा पार्ट था दोस्तों यानि टायर खोलने से लेकर नलकी बनाने तक और पंचर कैसे बनाए पूरा फिटिंग तब पर मेरे लड़के ने क्या किया उसने तो पूरा जो स्टार्ट से टा समय देखा तो उसमें पूरा आधा शौट नहीं था चलो सोचो यार मन के चलो यह भी कोई अच्छी यह भी सीखने के लिए कोई चलो नलकी पंचर और फिटिंग का है कोई अगर कोई दूसरा टायर आए तो मैं उसमें दिखाऊंगा उसमें खोलते कैसे ठीक है जो पहला प तूप से भी जाधा घिस लीजे और दोनों साइट अभी एक साइट पल्टा के घस लिया यह उसको घुमा लिया यह सुलेशन है यह सब ब्रेश यूँच करें और मैंने कापी लोगों के पास देखाऊ डब्बे में सुलेशन डालते हैं मैंने जैसे बाटली बनाई है एक कि उसमें सुलेशन डाली देख सकते जितना लगे उतना ही लगता है ब्लेक वाली उजो पुराना वाल आता ने दोस्तों यहनों जो नई आवाल आता है तेरा नंबर वाले यह पीकप में आ गया पीकप फॉर विलर में यही वाल लगता है इसको पहले घिस लीजे घिसने के बाद इसको सुलेशन अच्छे तरह लगाई है उसको थोड़ा ऐसा ना शुलेशन लगा तो उसमेंं हवा मार लीजी जाता या बात में है यह उमनी का रबर है इसके पर ज्यादा रबर लगवाना भी नहीं बिल्कुल उसके हिसाफ से ना भार निकले यह देख सकते बिल्कुल कम रबर लगता है कि जो बाकी रबर बसता है आप बिल्कुल काट लिजे क्योंकि आपका वाल अगर कमपनी जैसा बनाना तो उसमें रबर बिल्कुल आना नहीं चाहिए बिल्कुल ऐसा नीचे से उंगली डखाईए उंगली लगा दी यहने वो छेद वाला देख सकते बिल्कुल सामने रख दीजिए कभी कभी गरम पक्का बनने के बाद क्या होता दोस्तों अन्दर से जो रबर आता ना गरम होने के बाद जो हवा भरने का च्ञेदेना वो बंध हो जाता सTa क्या करें कभी कभी होता होगा तर वाले कभी तो UE tar उसके लख बिल्कुल सलई बना के रखो कुछ तार बिल्कुल ग्यास के उपर कोई भी चीज से बिल्कुल गरम करें ज़ता लाल होता नहीं तब तक और थोड़ी उसमें हवा भरना पर हवा भरके उसमें डाल देना अभी लाइट चलीगी थी दोस्तों पर यह दोनों चलता रहता विजले के उपर भी और क्यास के उपर कि куда स्पीड से काम होता है ए व तो यह जर एक गानेगाओ का यह आटो वाला इसके आटो है घानेगाव यानि यह काका का नाम तो नहीं पता हमें इस भाई साब का भी नाम नहीं पता अब देखते हैं नलकी कैसे बनी मुझे अलक से वाईस यहने आवाज आती है दोस्तों यह अलक से वाईस डाल नहीं पड़ती क्योंकि बोलते समय ज्यादा शोर रहता है तो आवाज समझ में नहीं आती इसके लिए अब देखते हैं पंचर है अब शैसे वीडियो रोकावडिंग नहीं हुआ है ठीक है चोटा बच्चा है पर सबसे अच्छा करता है रहे शोटिंग जो रहे कापी दोसे उनको शोटिंग नहीं आती जो कभी-कभी मैं ज्यादा यहने शोटिंग करता हूं तो वो स्टॉप करना भोल जाते कभी शोटि मैं तो पहली बाल देखो पूरा जितना दस मिनिट का हूँ या पंदरा मिनिट का वीडियो यह पुरह डालता हूँ आदा ने डाला अभी देविंटर राठोर भाई ने एक वीडियो डाला तो मुझे पस्तन आया अच्छा पंचर बना है पर आदे आदे में मत डालो आदे देखो यूटूब पर वीडियो कोन देखता है जो सीखता है वही वीडियो देखता है तो हम तो नहीं देखते हैं समझो मैं टार का काम करता हूँ मैं तो यूटूब पर देखके थोड़ी वीडियो बनाओंगा यह पंचर का काम सिखोंगा नहीं सिखोंगा जो काम सिखता उसके लिए तो कितना भी टाइम लग वीडियो किसले बनाते लोगों को ग्यान देने के लिए कोई सीख सके तो बिल्कुल पूरा वीडियो डाले देविनर भाई पूरा वीडियो डाले वह पंचर मैंने देखा बस्त बिल्कुल बढ़िया पंचर था चायो दस मीट का हो यह देखेंगा है त्रक्सावा वीडियो जिसको देखना है वो वीडियो पूरा भी देखेंगा है तो देखो नलकी भी बढ़िया बनी है देख सकतें बिल्कुल आपको ल mirrors यसी बनालकी बनी अभी यह पंचर देख सेक्ट है बिल्कुल फिनिसिंग में पंचर बन गया है यह तेरा नंबर वाल आता है यह चार पचास दसकाट आरने आता है यह वाल सेट है वाल भी सही बनाए पंचर तो बिल्कुल सही बनाए पकाने का एक दोस्तों मेरे मुझे तो काफी लोग बलते हैं सागर भाई पंचर बना नहीं अब यह देखो इसको फिट कैसे करते और वीडियो आपको अगर सिकना हो दोस्तों तो वीडियो पूरा देखी स्टार्ट से लेके एन टक देखी तो आपको वीडियो समझ में आएगा और मुझे कॉल मत करी यार देखो मैंने काफी वीडियो डिलेट मार दिये यूटूब से क्यूंकि मुझे कॉल बहुत करते यह याने जिसको मेरा नमबर मिल गया ना यार मुझे खा ना खाया क्या शोय क्या और ये मत पूछो यार इससे क्या होता मैं video डाण लाए मैंने मैंने बहुत छारे वीडियो डिलेट मार दी पता है आपका कोई जिसके पास नंबर है ना यार जिसका कोई काम है वही कॉल कर यार मुझे जब भी कोई अर्जन काम है ऐसा नहीं मैंने देखो मैंने इतने मैंने कमचम 10 तो 15 वीडियो डिलीट मार दिए और एक विननती यार जितने मेरे दुकान पे नंबर आते उन बंदो को कॉल करके मेरा नंबर मत लिजी वो दो तीन बार जगड़ा हो गया था यार वो बोलते है नंबर डिलीट मार दो उसमें कितने वीडियो में आप नंबर डिलीट मार तो मुझे पूरे वीडियो डिलीट मारना पड़ेंगे मुझे comment में number डाल दीजी और बिल्कुल अगर एक बार नी दो तीन बार डाले तो तभी मैं समझ जाओंगा आपको call और जन मैं आपको call कर दूँगा यार और मेरा number जिसके पास है मेरे भाई वो मुझे call ना करे प्लीज यार देख सकते फिटिंग कैसे करते और दोसो एक बात है यह टायर अगर जो बनाना स्थिख गया ना इससे समझ लो बैप परफेक्क कारागिर हो गया बड़े हेवी टायर आता है आप ट्रका टायर खोल सकते हो खोलना बिल्कुल इजी पर यह बहुत हाड होता है ओ रिक्षा थी मेनिटोर नहीं मेनिटोर नहीं यार हमारे तो रिक्षा ही भोलते उसको मेनिटोर अलग तियों टाटा की तीन पईय वाली उसमें तो तेरिंग था देख से उसमें 80 जैसे लोड के शापसे पैसेंजर 30 उसमें 80 जो माल लेके जाते न उसमें 100 पैंड और दोस्तों देख सकते वीडियो अगर पसंद आए उसे लाइक किजिए अपने दोस्तों को साथ शेर किजिए ठीके जै मारेस्ट जै खान देश